हेलो फ्रेंड्स, हर एक पत्नी को शिकायत होती है कि मेरे पति मुझे प्यार नहीं करते, मान नहीं देते हैं, सम्मान नहीं देते हैं और हम जब देखो तब चिड़चिड़ करते हैं। तो ये बातें मैं मानती हूँ, लेकिन हम पत्नियाँ भी तो ऐसा ही करती हैं, लेडीज़ भी तो ऐसा करती हैं। उन्होंने कुछ बोल दिया, बस पूरा दिन जो है हम मुंह फुला के बैठ जाती हैं, ना उनसे बात करेंगी ना उनको बताएंगी कि हमें क्या प्रॉब्लम है, बस मुंह फुला लिया और बैठ गई। अब हमें करना क्या है अपने पति की लाडली पति बनने के लिए? सबसे पहली बात, हमें जो है, मैं ये नहीं कह रही हूँ आप पूरा दिन बहुत हैवी मेकअप करके रखिए, कपड़े सभी पहनते हैं, अब आपकी मर्जी है साड़ी पहनिए सूट पहनिए, लेकिन अपने माथे पे एक छोटी सी बिंदी, हल्की सी लिपस्टिक, अपने बालों को कंघी करके, ये काम तो हम कर ही सकती हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब क्या हम लेडीज़ क्या करती हैं, काम के बोझ में बस सुबह नहा लिया, एक बाल में जूड़ा बना लिया, पूरा दिन इधर उधर भटकती रहती हैं। तो हल्का सा मेकअप हमें करके रखना चाहिए, घर के लिए भी शुभ होता है और पति लोगों को भी पसंद होता है कि मेरी वाइफ जो है बन ठन के रहे और दिखने में अच्छी लगे। पहली बात हो गई। दूसरी बात, हम क्या करती हैं, जैसे पति ने अपने कपड़े निकाले, टांग दिए, पैंट वगैरह, ट्राउज़र वगैरह। अब हम क्या करती हैं, कपड़े धोती हैं और फिर जब उसमें जो पैसे मिलते हैं ना, या फिर उन्होंने अपना पर्स ही छोड़ दिया है पूरा, तो हम क्या करती हैं, उसमें से लेडीज़ लोगों की आदत होती है उसमें से पैसे निकाल लिए। आपने वो पैसे निकाल लिए, अब आपके पति को तो नहीं पता है कि आपने पर्स में से पैसे निकाल लिए। अब मान लीजिए वो चले गए, मार्केट चले गए और उन्होंने वहाँ पर कुछ खरीद लिया, क्योंकि उनको तो पता है कि मेरे जेब में इतने पैसे हैं, लेकिन आपने तो उसमें से पैसे गायब कर रखे हैं। अब उन्होंने वो चीज़ ले ली, अब वो पेमेंट करने करने लगे तो देख रहे हैं पर्स में तो पैसे ही नहीं है, क्योंकि पैसे तो आपने निकाल लिए, जितने वहाँ पर उनको पेमेंट करनी है उतने तो पैसे है ही नहीं। तो वहाँ पर समाज में उनकी बेइज्जती होती है, उनके मान सम्मान को ठेस पहुँचता है और आपसे विश्वास भी उठता है। क्योंकि एक बार अगर हम अपने पति का विश्वास खो देंगे ना, पैसे का देखिए, अब कई लेडीज़ बोलती हैं कि हमें देते नहीं हैं इसलिए हम निकालते हैं। आपको जो भी ज़रूरत है आप मांगिए, ज़रूर देंगे पति, लेकिन ऐसे पैसे निकालेंगे ना तो वो बिल्कुल भी नहीं देंगे आपको। और एक तो आपका, आपके ऊपर से उनका विश्वास भी उठ जाएगा, वो कभी विश्वास ही नहीं करेंगे। इसलिए हमें अपने पति का विश्वास कभी भी नहीं खोना चाहिए। अब बात आती है नंबर तीन, हम क्या करती हैं, मान लीजिए छोटा मोटा हमारा कोई झगड़ा हो गया, पति सुबह ऑफिस जा रहे हैं तो मुंह सुजा के बैठ जाती हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। हमें अपने पति को प्यार से मुस्कुराते हुए दरवाजे तक छोड़ के आना चाहिए। और जब तक हमारे पति देव, आप मान लीजिए फ्लैट में रह रही हैं तो लिफ्ट में जब तक वो चले ना जाएं तो एक प्यारी सी स्माइल और बाय बोल के आइए। उसके बाद अपने घर का काम कर लीजिए, दो मिनट आपके लगेंगे, ज़्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं होने वाला है। एक तो ये अच्छा होता है, उनकी यात्रा शुभ होती है, वो ऑफिस जाते हैं, उनका दिन पूरा खुशनुमा जाता है। और अपने पति को कभी भी हमें मतलब रूठ कर गुस्से से ऑफिस या कहीं ट्रिप पे जा रहे हैं नहीं भेजना चाहिए।
टिप नंबर चार, हम क्या करती हैं, जैसे मान लीजिए हस्बैंड जो हैं आपके ट्रिप पे जा रहे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं, दोस्तों के साथ कहीं जा रहे हैं या ऑफिस के काम के लिए जा रहे हैं, वहाँ पर उनको एक हफ़्ता या चार दिन पाँच दिन रहना है, तो हमें क्या करना है, अपने पति की जितनी भी उनकी ज़रूरत की सामान होती है, जैसे आजकल देखिए मोबाइल, लैपटॉप, उनके चार्जर रख दीजिए, चार्ज कर दीजिए मोबाइल वगैरह रात में ही, उनके कपड़े रख दीजिए, उनको कुछ ना कुछ खाने पीने का सामान दे दीजिए, रख दीजिए। खरीद के तो सभी खा लेते हैं, आपको भी पता है, सब कुछ मिल जाता है, लेकिन जो हम घर की चीज़ें देते हैं बना के ना, उसमें हमारा प्यार होता है। जब वो खाएंगे ना तो बोलेंगे हाँ यार मेरी वाइफ ने तो कितनी मेहनत करके देखिए सुबह सुबह उठ के मेरे लिए कितना सारा ये सामान बना के दिया है खाने पीने का। तो मैं मानती हूँ वो बाहर से ख़रीद के खा सकते हैं, लेकिन जो वो प्यार होता है ना, एक दूसरे से जो लगाव होता है ना, वो दिखता है जब आप उनको कुछ बनाकर देती हैं। उनकी सारी ज़रूरत के सामान रख दीजिए, आप उनको कोई शिकायत का ऐसा मौका ही मत दीजिए और छोटी-छोटी बातों पे बहस करना छोड़ दीजिए। अब आपको मान लीजिए पूरी ज़िंदगी एक साथ ही रहना है, तो बहस क्यों करना है? जब हम एक चार दीवारी में एक दूसरे को देखना है चौबीस घंटे, तो रूठ कर क्यों भाई, गुस्से से क्यों, झंझला कर क्यों, एक दूसरे से चिढ़ क्यों? रहना साथ में ही है तो फिर ऐसे चिढ़ के रहने से तो कोई फ़ायदा नहीं है। और आप इन चीज़ों को फॉलो कीजिए, आप अपने पति की लाडली पत्नी बन जाएंगी। और कुछ लेडीज़ क्या होती हैं, खाना उनको बनाना नहीं आता, अभी नई नई शादी हुई है, ठीक है, हर इंसान को हर एक चीज़ नहीं आती है, लेकिन जो चीज़ नहीं आती है वो सीखी भी जाती है। आजकल आप यूट्यूब पे कुछ भी देखकर बना सकती हैं, कितने ढेरों सारे चैनल हैं। तो अगर आपको खाना बनाना नहीं आता, मैं ये नहीं बोल रही हूँ आप बहुत हैवी हैवी बड़ी बड़ी डिश बनाना सीख लीजिए, लेकिन जो रोज़ की हमारी चीज़ें हैं ना खाने की, दाल चावल रोटी सब्जी, नॉर्मल सी सब्जी, हर आप यूट्यूब पे देखिए आपको हर एक चीज़ बनानी आ जाएगी, क्योंकि पति के दिल का रास्ता उसके पेट से होके जाता है, ये हम सबको पता है। तो आप जो है उनके लिए खाना बनाना ज़रूर सीखिए, नई नई डिश बना के खिलाइए। और आपके पति जब रात को लेट आते हैं ना, तो आप, मैं मानती हूँ लेट आते हैं तो झुंझलाइए मत कि लेट आ गया अब इनको खाना देना पड़ेगा, ऐसा मत सोचिए। अगर आपको भूख लगी है तो आप अलग से प्लेट में निकाल कर खाना खा लीजिए, लेकिन कभी भी जो भी आपने खाने पीने का सामान रखा है उसमें से निकाल के ऐसे खा के फिर जूठा खाना हमें अपने पति को नहीं देना चाहिए। ये अच्छा भी नहीं माना जाता है शास्त्रों के हिसाब से भी, और वैसे भी पति क्या घर में हमें अपना जूठा खाना किसी को भी नहीं देना चाहिए, बच्चों को भी नहीं, हमसे जो बड़े हैं उनको भी नहीं, जो हमसे छोटे हैं उनको भी नहीं। खाना आप खा लीजिए अलग प्लेट में निकाल के, और जब आपके पति देव आते हैं उनको जो है प्यार से परोस के खाना खिला दीजिए। चिड़चिड़ मत कीजिए कि आप लेट आए, ऑफिस से लेट हो गया, अब मुझे खाना गर्म करना पड़ेगा। देखिए मुंह से कहना बहुत आसान है कि मैं लाडली पत्नी बनूंगी अपने पति की, लेकिन उसके लिए हमें कुछ एफर्ट्स भी लगाने पड़ते हैं, कुछ काम भी करने पड़ते हैं दिल जीतने के लिए। तो आप उनको प्यार से खाना परोस दीजिए, लेट हो गए तो क्या हो गया। और अगला टिप है मेरा कि जैसे आपकी शादी की सालगिरह है, आपका जन्मदिन है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो बहुत महँगा गिफ्ट लेकर आए, बहुत बड़ा गिफ्ट लेकर आए। अगर वो छोटा सा भी कोई गिफ्ट आपको लाकर देते हैं तो आपको खुशी-खुशी उसे लेना चाहिए। कुछ पत्नियाँ क्या करती हैं, नाक सिड़ो सिकोड़ लेंगी, भवें चढ़ा लेंगी, गुस्सा हो जाएंगी कि आप मेरे लिए महंगा गिफ्ट लेके नहीं आए, ये क्या सस्ता सा गिफ्ट उठा लाए, इसका तो मान लीजिए कोई ड्रेस लेकर आए तो इसका तो कलर ही अच्छा नहीं है। ऐसा नहीं करना चाहिए। छोटा गिफ्ट लेकर आए हैं, जैसा भी लेकर आए हैं, आपको उसे खुशी-खुशी एक्सेप्ट करना चाहिए। आपको ज़रूरी नहीं है कि हर एनिवर्सरी पे, हर बर्थडे पे आपको सोने का हार ही ला के दें। और कितना सोने का हार पहनेंगी, करेंगी क्या, जब प्यार ही नहीं रहेगा तो सोने का हार भी किसी काम का नहीं होगा। उस तरीके से जब आपकी एनिवर्सरी हो, आपके हस्बैंड का बर्थडे हो, ठीक है आप हाउस वाइफ हैं, आप पैसा नहीं कमाती हैं, लेकिन कुछ पैसे तो कटौती करके हर एक हाउस वाइफ रखती है, तो छोटा मोटा गिफ्ट आप भी दे दीजिए उनको, अच्छा लगेगा। ऐसे ही हम पत्नियां अपने पति का <laughs> दिल जीत सकती हैं। तो मैं तो मैंने आपको ये कुछ छोटी-छोटी बातें बताई हैं, छोटी हैं लेकिन बहुत बड़ी होती हैं, बहुत असर करती हैं <laughs> दूसरे के दिल में जगह बनाने के लिए। तो अगर आपको प्लीज़ वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.